Morning students, today we will continue the chapter. Today we will start the chapter sound. The name of chapter is sound and the chapter number is thirteen. हम लोगों ने बीच में इलेवन और ट्वेल्व चैप्टर छोड़ दिया है, force and pressure and friction, क्योंकि वो थोड़े से अलग से चैप्टर हैं तो इस कारण से वो आपको क्लास के अंदर करवाए जाएंगे। तो अब अपने पढ़ते हैं साउंड के बारे में। सभी जानते हो साउंड। साउंड आपसे पूछते हैं तो आप कहते हो कि साउंड यानी आवाज़। आवाज़ नहीं, साउंड को अगर आपसे पूछा जाए कि व्हाट इज़ साउंड, तो आप क्या बोलोगे कि sound is a form of energy which enable us to hear the objects. यानी साउंड वो फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिसके कारण से अपने किसी को भी सुन सकते हैं। तुम अलग अलग तरह के साउंड्स, तरह के साउंड से अपने चारों तरफ सुनाई देते हैं तुम्हारे को। इनमें से कुछ साउंड्स हैं जैसे थंडर यानी बादलों के गरजने वगैरह की आवाज़, are loud like the sound of thunder are loud. जैसे कुछ साउंड तो बहुत ज़्यादा मतलब लाउड होते हैं जैसे कि थंडर साउंड। अदर है जैसे rustling of leaves, leaves are soft, जैसे पत्तियाँ पत्तियाँ हिलती हैं तो उसके साउंड क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। कुछ साउंड्स हैं उसके अंदर विसल एंड श्रिल्स होती है। विसल एंड श्रिल्स का मतलब जैसे अपने अपने अगर मान लो सीटी बजाते हैं तो उसकी आवाज़ कैसी होती है, बड़ी श्रिल यानी बड़ी तीखी होती है। कुछ क्या होती हैं जैसे बीटिंग ऑफ ड्रम्स, जैसे अगर अपने ड्रम को पीटते हैं तो उसका साउंड कैसा होता है, डल होता है, भारी भारी सी आवाज़ होती है। कुछ साउंड्स हैं वो गिटार के द्वारा जैसे प्रोड्यूस किए जाते हैं तो वो बड़े प्लीजेंट होते हैं। प्लीजेंट का मतलब होता है जो मन को अच्छे लगते हैं। जबकि कुछ साउंड है जैसे ड्रिलिंग मशीन्स चल रही हैं वो अनप्लीजेंट होती है, यानी कहीं पर ड्रिलिंग का काम हो रहा हो, दीवार पे अगर मान लो कोई छेद वगैरह किए जा रहे हैं तो ड्रिलिंग मशीन के द्वारा जब किए जाते हैं तो वो साउंड क्या होता है, बड़ा ही अनप्लीजेंट होता है। हर साउंड का अपना खुद का करेक्टरिस्टिक होता है, क्योंकि इसी कारण से अपने क्या कर सकते हैं, अलग अलग साउंड को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। यानी सभी की अगर आपके स्कूल में बेल बजती है तो आपको पता लग जाता है, आपकी मम्मा आपको आवाज़ देती है तो पता लग जाता है, आपके पापा देते हैं तो पता लग जाता है। तो यानी ये साउंड के कुछ करेक्टरिस्टिक्स होते हैं जिसके कारण से अपने क्या करते हैं, साउंड को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। साउंड है हमें आपस में बातचीत करने में हेल्प करता है। अगर अपने साउंड नहीं होता, अगर हम एक दूसरे से बोल नहीं सकते तो हम आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट भी नहीं कर सकते थे। कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो अदर्स के द्वारा साउंड के द्वारा ही क्या करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं। तुम लोगों ने ये भी देखा होगा कि wind, you may have notice window panes rattling when there is loud thunder, this show that sound is a form of energy. कई बार अपने देखते हैं कि अचानक से बड़ी तेज़ हवाएं चलती हैं, जैसे तूफान वगैरह आ जाते हैं, तब क्या होता है कि अपनी खिड़कियाँ वो भी बजना शुरू कर देती हैं। खिड़कियों के मतलब खिड़कियाँ बजना शुरू कर देती हैं, उसके जो वो होते हैं शीशे वगैरह होते हैं वो हिलना शुरू कर देते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है कि साउंड क्या होती है, एक फॉर्म ऑफ एनर्जी भी होती है। अब साउंड प्रोड्यूस कैसे होता है, इसको समझने के लिए अपने क्या करते हैं, एक सिंपल सी एक्टिविटी करते हैं रबड़ बैंड से। अपने क्या करते हैं कि अपने एक रबड़ बैंड है, यहाँ पे ये लड़के ने दिखा, यहाँ पे लड़का को दिखा रखा है कि अपने एक रबड़ बैंड है उसको क्या करते हैं, एक वॉल के ऊपर अपने एक नेल लगाते हैं, उसके ऊपर कर, लगाते हैं और उसको अपने क्या करते हैं, दूसरी साइड से खींचते हैं। अगर जब जैसे ही तुम रबड़ बैंड को प्लग करोगे और तुम इसके मिडल के अंदर से, जैसे ये लड़का करे ना इसके रबड़ बैंड को खींच के इसके मिडल के अंदर से ये क्या कर रहा है, इसको प्लग कर रहा है, तो अपने क्या देखते हैं कि साउंड है प्रोड्यूस होता है। तो इससे क्या होता है कि जब रबड़ बैंड वाइब्रेट होता है तभी क्या होता है कि साउंड है वो प्रोड्यूस होता है। रबड़ बैंड है टू एंड फ्रो यानी ऊपर नीचे या बैक एंड फोर्थ या टू एंड फ्रो मूव करता है अपनी फिक्स पोजीशन पे, जब इसको प्लग किया जाता है तो इसके कारण से क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर तुम इसके मूवमेंट को अपने फिंगर से रोक देते हो तो साउंड की भी क्या हो जाता है, रो रुक जाता है। तो जो rapid to and fro movement है एक ऑब्जेक्ट का एक फिक्स पोजीशन पर, इसको अपने क्या बोलते हैं, वाइब्रेशन या ऑसिलेशन के नाम से जानते हैं। तो ये एक्टिविटी से अपने को क्या पता लगता है कि साउंड कैसे प्रोड्यूस होता है, वाइब्रेशन के कारण से प्रोड्यूस होता है। जैसे अगर अपने देखते हैं कि अगर अपने मान लो अपने स्कूल की बेल है, स्कूल की बेल को अगर आप हाथ लगा के देखते हो तो उसके अंदर कोई भी मूवमेंट नहीं होता, तो ना वो आवाज़ कर रही होती है। जैसे अगर अपने उसको बीट करते हैं हथौड़े से तो क्या होता है कि वो जो अपने स्कूल बेल है वो क्या करती है, वाइब्रेट करती है, और वाइब्रेट करते ही उसके अंदर क्या होता है कि साउंड भी प्रोड्यूस हो जाता है। इसी तरह से गिटार की वायर्स है, जब वो वाइब्रेट करती हैं, जब अपने उनको प्लग करते हैं तो उनके अंदर क्या होता है, साउंड है प्रोड्यूस होता है। इस तरह से एक फ्राइंग पैन है, उसको अपने क्या करते हैं, जैसे ये फिगर थर्टीन पॉइंट टू के अंदर दिखा रखा है कि एक फ्राइंग पैन लेते हैं, उसको उसके हैंडल से अपने क्या करते हैं, एक कन्वेनियंट प्लेस यानी जहाँ पर अपने टांग सकते हैं वहाँ पर अपने टांग देते हैं। बस ये ध्यान रखना है कि ये वॉल को टच ना करे। अब अपने क्या करते हैं, इसको एक स्पून की हेल्प से बहुत तेज़ी से स्ट्राइक करते हैं। तो जैसे अपने को स्ट्राइक करते हैं, इसको पीटते हैं, तो इसके अंदर क्या होता है कि साउंड इमिटेड होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर अपने पैन को अपने बिल्कुल प्यार से हाथ लगाते हैं, अपने बिल्कुल ध्यान से, तो अपने देखते हैं कि पैन के अंदर क्या होता है, हल्का हल्का सा वाइब्रेशन होता है। तो यानी कोई भी बॉडी जब वाइब्रेट होती है तभी क्या होता है कि साउंड प्रोड्यूस होता है। लेबोरेटरी के अंदर ये ट्यूनिंग फोक दिखा रखी है। लेबोरेटरी के अंदर ट्यूनिंग फोक होता है जिसका यूज़ क्या किया जाता है कि एक्सपेरिमेंट करने के लिए, साउंड प्रोड्यूस करने के लिए किया जाता है। इसके अंदर एक हैंडल होता है, दिखाई दे रहा है आपको डायग्राम के अंदर, और टू प्रोंग्स होते हैं। जब एक प्रोंग है उसको स्टक करते हैं तो दोनों प्रोंग्स क्या होते हैं कि वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं और इससे साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर तुम इसको जैसे सेकंड डायग्राम के अंदर इसने क्या किया है कि इसको प्रोंग को स्ट्रक करके इसको क्या किया है, पानी के ऊपर किया है, तो पानी के अंदर अपने को क्या दिखाई देती है, पानी के अंदर अपने को पानी के अंदर वाइब्रेशन महसूस होता है, पानी के अंदर वेव्स बनती हुई क्या होती है अपने को दिखाई देती हैं। तो इसी तरह से तीसरे डायग्राम के अंदर इसने क्या किया है कि जो वाइब्रेटिंग प्रोंग्स है उसको एक टेनिस बॉल के पास लेके आया है। टेनिस बॉल है वो लटकी हुई थी, उसके पास जैसे ही लेके जाता है टेनिस बॉल रुकी हुई थी, और जैसे इसके पास लेके आते हैं तो ये इसके प्रोंग्स है वाइब्रेट करते हैं, जिसके कारण से क्या होता है कि टेनिस बॉल है वो मूव करना शुरू कर देती है। तो यानी साउंड है वो किसके कारण से प्रोड्यूस होता है, हमेशा कोई भी बॉडी अगर वाइब्रेट होती है तभी क्या होता है, साउंड प्रोड्यूस होता है। जैसे इन्होंने एक्टिविटी टू के अंदर यही बता रखा है कि टेबल टेनिस बॉल को अपने थ्रेड की हेल्प से टांगते हैं, कुछ मिनटों तक वेट करते हैं जब तक ये रुकती नहीं है, फिर अपने वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फोक का मतलब इसके पास एक टच प्रोंग लेके आते हैं और उसको टच करवाते हैं तो अपने क्या देखते हैं कि बॉल है वो मूव करना शुरू कर देती है। तो Sound है ना केवल वाइब्रेशन के कारण से प्रोड्यूस होती है, बल्कि मतलब sound is produce not only by vibration in the strings, यानी सिर्फ तारों के अंदर अगर अपने जैसे अपने गिटार के अंदर, सितार के अंदर अगर अपने उनको वाइब्रेट मतलब प्लग करते हैं, ना केवल Sound तभी प्रोड्यूस होता है, बल्कि जब एयर कॉलम्स के अंदर जैसे अपने तबला या ड्रम को पीटते हैं तब भी Sound प्रोड्यूस होता है, क्योंकि उसकी स्किन क्या होती है, स्ट्रेच होती है। इसी तरह से अगर अपने विसल बजाते हैं तो विसल के अंदर भी क्या होता है, एयर कॉलम्स होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं, जिसके कारण से उसके अंदर से एयर पास होती है, तब भी क्या होता है कि Sound प्रोड्यूस करता है। इसी तरह से अगर अपने एम्प्टी बोतल के मुंह के ऊपर ब्लो करते हैं तो Sound क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, एयर कॉलम्स, एयर प्रेजेंट होती है, जिसके कारण से क्या होता है कि Sound प्रोड्यूस होता है। Sound है इस तरह से एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, जब भी ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करते हैं तभी क्या होता है कि Sound है प्रोड्यूस होता है। अब है Sound वेव्स। तुम लोगों ने देखा होगा कि जब वाटर की सरफेस को अगर अपने टच करते हैं ट्यूनिंग फोर्क से तो उसके अंदर स्मॉल वेव्स प्रोड्यूस होती हैं, छोटी छोटी गोल गोल से रिपल से प्रोड्यूस हो जाते हैं। एक वेव है वाटर के अंदर इस तरह से, जैसे डायग्राम है उसके ऊपर क्रेस्ट लिख रखे है और नीचे ट्रफ, यानी ऊपर और नीचे इस तरह से क्या करते हैं, मूव करते हैं। पानी को अगर कभी देखेंगे, पानी को अगर अपने हिलाते हैं तो पानी क्या करता है, अप एंड डाउन क्या करता है, मूव करता है। जो वाटर की सरफेस, जैसे अपने ने बिल्कुल पानी को रोक रखा है तो पानी की सरफेस कैसी होएगी, जब पानी बिल्कुल रुका हुआ है तो पानी की सरफेस एक लेवल पे होएगी। जैसे अपने इसको टच करेंगे तो वो क्या होगा, कुछ पानी ऊपर जाएगा, जो ऊपर जाएगा मिडल सरफेस है उसको तो अपने बोलते हैं क्रेस्ट, और जब नीचे आता है तो उसको अपने क्या बोलते हैं, ट्रफ के नाम से जानते हैं। Sound है एयर, लिक्विड और सॉलिड तीनों के अंदर से ट्रैवल कर सकता है। वेव है अलग अलग नेचर के अंदर होती हैं, इनको अपने क्या करते हैं, हालांकि वेव्स हैं, वाटर वेव्स अलग तरह की होती है, एयर के अंदर Sound वेव्स हैं अलग तरह की होती है, लेकिन अपने को रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, सेम ही होता है। एक लाइन ऑफ जीरो डिस्टर्बेंस बनाते हैं, जैसे ये रेड लाइन बना रखी है, इसके ऊपर जो ब्लू वाला पार्ट है वो क्रेस्ट और नीचे वाला पार्ट है वो ट्रफ। इसी तरह से अगर अपने Sound वेव बनाते हैं तो Sound वेव के अंदर भी क्या करते हैं, अपने ऊपर और नीचे वाला पार्ट बनाते हैं, जिसको अपने बोलते हैं, बड़ी नाइन्थ क्लास में पढ़ोगे, कंप्रेशन एंड रेयरफैक्शन। अब है ऑब्जर्विंग वाइब्रेशन। वाइब्रेशन को देखना है, एक ऑब्जेक्ट है वो Sound प्रोड्यूस करता है तो उसके अंदर वाइब्रेशन है वो प्रोड्यूस होता है, लेकिन वाइब्रेशन इतना ज़्यादा फास्ट प्रोड्यूस होता है कि इसको अपने प्रॉपरली ऑब्जर्व नहीं कर सकते। तुम लोग देखते हो, you can produce solar vi-, slower vibration by hanging a weight from a thread. तुम लोग एक स्लोअर वाइब्रेशन भी प्रोड्यूस कर सकते हो, एक वेट को एक थ्रेड से टांग दो, यानी कोई भी एक वेट वाली चीज़ लेकर उसको अगर अपने थांग, धागे से टांग देते हैं तो उसको अपने क्या कर सकते हैं, उसके अंदर स्लोअर वाइब्रेशन भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। इस तरह के अरेंजमेंट को अपने क्या बोलते हैं, पेंडुलम बोलते हैं। ये देखो फिगर थर्टीन पॉइंट फोर दे रखा है, इसके अंदर क्या कर रखा है, एक धागा है, धागे से क्या कर रखी है, एक मेटल की बॉल टांग रखी है। ये जो अरेंजमेंट है इसको बोलते हैं अपने पेंडुलम जो अपने ने बॉल टांगी है, इस वेट को अपने बोलते हैं बोब ऑफ the pendulum. जब अपने इसको अनडिस्टर्ब पेंडुलम को रहने देते हैं तो ये कहाँ पर रहता है, बिल्कुल मीन पोजीशन सेंटर के अंदर रहता है। लेकिन जैसे ही अपने इसको एक साइड ले जाते हैं तो ये क्या करता है कि इस तरह से घड़ी के अंदर आपने देखा होगा, वॉच के अंदर कई बार अपने कई वॉच देखते, वो वॉल क्लॉक देखते हैं तो उन वॉल क्लॉक के अंदर क्या होता है, वॉल क्लॉक के अंदर नीचे पेंडुलम लगा होता है जो लेफ्ट एंड राइट क्या करता रहता है, मूव करता रहता है। तो जो इस तरह का मूवमेंट होता है लेफ्ट टू राइट मूव करने का मीन पोजीशन से, इसको अपने क्या बोलते हैं, ओसिलेशन के नाम से जानते हैं। ओसिलेशन है एक पेंडुलम का, वो बहुत ज़्यादा छोटा भी होता है अगर अपने इसको स्मॉल पुश करते हैं, अगर अपने इसको स्ट्रॉन्गर पुश करते हैं तो उसका ओसिलेशन क्या हो जाता है, बड़ा भी हो जाता है। मैक्सिमम डिस्टेंस है जो बोब है मीन पोजीशन से, देखो स्टूडेंट्स ये ओ से अब ए तक और बी तक दोनों डायग्राम के अंदर दिखा रखा है, एक लार्ज पहले के अंदर लार्ज एम्पलीट्यूड है यानी ओ से ए की डिस्टेंस ज़्यादा है, जितनी ओ से ए की डिस्टेंस है उतनी ओ से किसकी डिस्टेंस है, बी की डिस्टेंस है। ये डिस्टेंस ज़्यादा है तो इसका लार्ज एम्पलीट्यूड है, और ओ से ए की डिस्टेंस सेकंड बी वाले डायग्राम के अंदर कम है, और जितनी ए वाली साइड है उतनी क्या होती है, बी वाली साइड है, इसको अपने क्या बोलते हैं, स्मॉलर एम्पलीट्यूड है। तो यानी मैक्सिमम डिस्टेंस है जिसमें बोब है अपनी मीन पोजीशन से अवे करता है, यानी ओ से लेकर ए तक की जो डिस्टेंस होती है इसको अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड के नाम से जानते हैं। जैसे यहाँ पर अब इन्होंने एक डायग्राम और दिखा रखा है, ये वाला, इसके अंदर एक लाइन दिखा रखी है रेड लाइन, जिसको अपने लाइन ऑफ जीरो डिस्टर्बेंस मान लेते हैं, ये टाइम है। फिर डिस्प्लेसमेंट ऑफ पेंडुलम ऊपर वाली साइड में और नीचे वाली साइड में, तो जो बी वाला पॉइंट दिखा रखा है, बी के बीच में ये एरो दिखा रखा है स्टूडेंट्स, ये देखो आपको एरो नज़र आ रहा है, ये एरो नज़र आ रहा है, ये जो एरो है ये वाला एरो है, बी से लेकर जो ये वाली पोजीशन है या ये वाली पोजीशन है, इसको अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। ये मीन पोजीशन है, ये देखो बच्चों ये मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन से ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है, इसको अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड के नाम से जानते हैं। या जैसे अपने इस वाले डायग्राम में देखते हैं, जैसे इस वाले डायग्राम में देखते हैं, ये इसकी मीन पोजीशन है और ये मीन पोजीशन से जो ये ओ से लेकर ए तक की डिस्टेंस है, इसको अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। यानी मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है किसी भी चीज़ का, बोब का जैसे मीन पोजीशन से उसको अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड के नाम से जानते हैं। अगर एम्पलीट्यूड है वाइब्रेशन का मैक्सिमम अगर डिस्टेंस होती है, the amplitude of a vibration is the maximum distance by which a vibrating object is displaced from its mean position. यानी जब भी कोई वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट अपनी मीन पोजीशन से जितना ज़्यादा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कवर करता है उसको अपने क्या बोलते हैं, उसको उसका एम्पलीट्यूड बोलते हैं। जैसे ये वेव है, वेव के अंदर A B C D wave है, जिसके अंदर ए सी और ई ये मीन पोजीशन है, ए सी और मी ई, ये देखो बिल्कुल सेंटर के अंदर है, ए सी और मी ई, ये क्या है, मीन पोजीशन है। बी और डी, ये बी और ये डी, ये एक्सट्रीम पोजीशन है। तो जो एम्पलीट्यूड है, ये एम्पलीट्यूड जो मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन के बीच की डिस्टेंस होती है, इसी को अपने क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड के नाम से जानते हैं। फिर है टाइम पीरियड। टाइम का मतलब होता है ये स्टूडेंट्स जो अपने को दिखा रखा है ये एक वेव है, क्योंकि ये ऊपर गई फिर ये नीचे आई, उसके बाद ये क्या करती है, अपने आप को फिर से रिपीट करती है। तो इस कारण से एक वेव कितनी है, इतनी ही है। यानी जो अपने को ये दिखा रखी है ये एक वेव है, ए से लेकर ई तक की जो डिस्टेंस है वो अपने पास क्या है, एक वेव है। तो एक वेव को पूरा करने के लिए जितना टाइम लगता है उसको अपने क्या बोलते हैं, time period. Time taken for one complete to and fro movement, यानी जो एक टू एंड फ्रो मूवमेंट को कंप्लीट करने के लिए जो टाइम लगता है उसको अपने टाइम पीरियड बोलते हैं। या जो भी डिस्टेंस है बॉल के द्वारा सेंट्रल पोजीशन ओ से एक्सट्रीम पोजीशन ए तक, फिर वापस से ओ पर, फिर ओ से, देखो स्टूडेंट यहाँ पर अगर अपने देखते हैं इसकी बात करते हैं, पहले ओ से ये ए पे जाता है, फिर ओ ए से वापस ओ पे, फिर ये बी पे जाता है और फिर वापस से ओ पर आता है। यानी ओ से इसने स्टार्ट किया था, ओ से पहले ए पे गया, फिर ए से ओ पे आया, फिर ओ से बी पे गया, फिर ओ बी से ओ पे आया। यानी जहाँ से इसने स्टार्ट किया था वहीं पर वापस पहुँच गया। तब इसको अपने क्या बोलते हैं, वन, मतलब वो बोलते हैं कि वन वेव कंप्लीट हो चुकी है और एक वेव को कंप्लीट होने में जो टाइम लगता है उसको अपने क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड। या जैसे इसने ए से स्टार्ट किया, ये ए से ओ पे गया, ओ से फिर बी पे गया, फिर बी से ओ पे आया और फिर ये क्या पर गया, वापस से ए पर गया। तो इसका वेव क्या हो जाती है, कंप्लीट हो जाती है। तो ये कह रहा है कि जैसे अगर ये डिस्टेंस है, बॉल है, सेंटर पोजीशन ओ से एक्सट्रीम पोजीशन ए पे जाती है, वापस ओ पे आती है, फिर बी पे जाती है, फिर वापस से ओ पे आती है, तो इससे एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो जाता है। तो एक ऑसिलेशन को मेजर करना बड़ा ज़्यादा मुश्किल होता है, तो इसलिए अपने क्या करते हैं, टेन ऑसिलेशन को क्या करते हैं, मूव मतलब काउंट कर लेते हैं, टेन ऑसिलेशन को मेजर कर लेते हैं और फिर अपने जितना भी टाइम आता है उसको क्या करते हैं, टेन से डिवाइड कर देते हैं। तो अपने पास क्या आ जाता है, एक ऑसिलेशन का टाइम आ जाता है। तो यह कह रहा है कि अगर अपने अलग अलग रीडिंग्स पढ़ते हैं टेन ऑसिलेशंस की, अलग अलग टाइम पे होता है, you will find that the time for one oscillation remains the same no matter what the amplitude. Also if you take several readings of the time taken for ten oscillation, यानी अगर मान लो तुम कई सारी रीडिंग्स लो दस ऑसिलेशन को अलग अलग एम्पलीट्यूड पर, यानी कभी ज़्यादा कभी कम, तो तुम लोग क्या देखोगे कि एक ऑसिलेशन को कंप्लीट होने में सेम टाइम लगता है, चाहे आप कितना मर्जी, जैसे अपने इस डायग्राम के अंदर लार्ज एम्पलीट्यूड है तब भी इसका जो टाइम पीरियड होगा सेम होगा, और इसके अंदर स्मॉल एम्पलीट्यूड है तब भी क्या होगा, टाइम पीरियड सेम होगा। यानी अपने को चाहे कितना मर्जी अपने एम्पलीट्यूड ले लें हमेशा, लेकिन टाइम पीरियड क्या रहता है, हमेशा सेम रहता है, कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि एम्पलीट्यूड कितना ज़्यादा या कितना कम है। तो जो टाइम पीरियड है, जो टाइम है एक पेंडुलम एक ऑसिलेशन को कंप्लीट करने में लेता है, उसको अपने क्या बोलते हैं, time period of the pendulum रहता है। ये हमेशा फिक्स रहता है, ये चाहे लेंथ है पेंडुलम की कितनी मर्जी, it long as the length of the pendulum does not change, यानी जब तक अपने पेंडुलम की लेंथ को चेंज नहीं करते, यानी धागे की लंबाई को चेंज नहीं करते, तब तक क्या होता है कि ये हमेशा सेम रहता है। फिर है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो तुम नंबर ऑफ ऑसिलेशन है सिक्सटी सेकेंड्स के अंदर काउंट करते हो, फिर उसको सिक्सटी से डिवाइड कर देते हो तो तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, number of oscillation per second आ जाएगा। तो जो number of the number of complete oscillation in one second, यानी देखो एक ओसिलेशन को कंप्लीट होने में जो टाइम लगता है उसको तो अपने बोलते हैं टाइम पीरियड, लेकिन एक सेकंड के अंदर जितने नंबर ऑफ ओसिलेशन कंप्लीट होते हैं उसको अपने क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी के नाम से जानते हैं। इसको अपने एक पेंडुलम के लिए अगर लेंथ फिक्स है तो फ्रीक्वेंसी भी कांस्टेंट रहती है। फ्रीक्वेंसी को अपने हर्ट्ज़ के अंदर मेजर करते हैं। अगर एक पेंडुलम है फाइव टाइम पर सेकंड के अंदर ओसिलेट होता है तो इसका मतलब क्या होता है कि उसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, फाइव हर्ट्ज़ होती है। तो thank you students, have a nice day. अपने अब कल वाली वीडियो के अंदर पढ़ेंगे करैक्टरिस्टिक ऑफ साउंड, जिसके अंदर लाउडनेस, पिच, क्वालिटी के बारे में पढ़ेंगे, साउंड कैसे ट्रैवल करता है हमारे कानों के द्वारा, ऑडिबल और इनऑडिबल साउंड क्या होता है, साउंड को चलने के लिए मीडियम की ज़रूरत होती है, इन सब के बारे में अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर कंटिन्यू करेंगे। Thank you, have a nice day.